दोस्तों बात करें तो 2022 में अगर आप कोई लैपटॉप लेने का सोच रहे हो ना, तो एक जरा इंतजार कर लेना, क्योंकि यहाँ पे ऐसे कमाल कमाल के processor आ रहे हैं, चाहे हम बात करें Apple की तरफ से या फिर AMD की तरफ से या फिर Intel की तरफ से क्यों ना, क्योंकि लग रहा है कि पिछले कुछ सालों में जो डेवलपमेंट processors की दुनिया में नहीं हो रहा था ना, वो अब यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। मतलब अगर हम Apple की बात करें, Apple के M1 Pro, M1 Max उन्होंने निकाले, यहाँ पे Intel की ट्वेल्व जनरेशन alder lake के processor है, AMD की सिक्स थाउजेंड सीरीज है, यानी कि आपको डेस्कटॉप और लैपटॉप के processor में जो डेवलपमेंट पिछले काफी लंबे समय से थम सा गया था ना, वो यहाँ पे अब दोबारा से चालू हो गया। इसी के बारे में बात करते हैं। और वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए, कोई भी अगर इंटरेस्टेड हो इनमें से किसी processor के ऊपर, तो प्लीज लाइक कर देना और ऐसी कमाल की वीडियोस देखते रहना है ना, उसे सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को यहाँ पे आप। तो सबसे पहले बात करते हैं आखिर Apple की कहानी क्या चल रही है। देखो, Apple ने अपनी एम वन सिलिकॉन निकाली 2020 में। 2021 में M1 Pro, M1 Max आए थे, जिनकी performance काफी ज्यादा अच्छी थी। और Apple के इनके पीछे निकालने का मेन मकसद यहाँ पे ये था कि उन्हें क्या करना था कि कम से कम पावर ले पर ज्यादा से ज्यादा आउटपुट निकाले, यानी कि एफिशिएंसी कीवर्ड था। इसलिए एम वन वाले जितने भी लैपटॉप्स आते हैं उनके अंदर बैटरी लाइफ बहुत ही ज्यादा कमाल की है और यही चीज कैरी करते हुए performance भी बढ़ाई गई, बैटरी लाइफ को भी इंक्रीज किया गया M one Pro और एम वन मैक्स के अंदर। और इस साल लग रहा है यानी कि 2022 में ये लोग कंप्लीट ट्रांजिशन ले लेंगे Intel से Apple के जो खुद के सिलिकॉन होते हैं उस पर, और वहां पे आपको देखने को मिलेंगी नई एम टू चिप्स, यहाँ तक कि नए मैक प्रोस देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे Apple वालों ने बोला भी था शायद 2022 तक ये कंप्लीटली ट्रांजिशन ले ले, यानी काफी सारी चीज आपको देखने को मिलेंगी, यानी कि performance और बैटरी लाइफ दोनों का एक काफी अच्छा मिक्स। इसके पीछे का एक रीजन यहाँ पे ये कि यहाँ पे ए आर एम का जो डिजाइन होता है वो यहाँ पे यूज कर रहे हैं, और चिपसेट जो रहता है इनका processor वो बिल्कुल ही वैसे ही डिजाइंड है जैसे यहाँ पे आपको देखने को मिलता है किसी भी मोबाइल फोन या फिर कहूँ आईफोन का processor, उसी का एक बड़ा भाई यहाँ पे उसे कह सकते हैं। यही चीज को उन्होंने यहाँ पे डेवलप किया था और सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का बहुत ही अच्छा ऑप्टिमाइजेशन है। देखा जाए तो चीज यहाँ पे उन्होंने अच्छी करी, लेकिन कमी पता है यहाँ पे क्या, वो है सबसे पहले तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर की। अब ये मैक ओ एस भी चलेगा, अगर आपका काम मैक ओ एस पे नहीं चल सकता, विंडोज पे चलता है, तो ये चीज आपके लिए यहाँ नहीं है। इसके साथ ही काफी सारे सॉफ्टवेयर महंगे महंगे हैं, वहां पे आपको पैसा वगैरह देना पड़ता है। इवन जो हार्डवेयर की कॉस्ट रहती है वो भी यहाँ पे आपको काफी ज्यादा देनी है। अगर बिल्कुल ही हाई performance वाला मैकबुक चाहिए, दो ढाई लाख तो रुपए तो ऐसे ही खत्म हो जाते हैं। और ये कोई यहाँ पे कोई सस्ती चीज नहीं है, बहुत ही ज्यादा महंगी चीज हो जाती है, इसलिए सिर्फ प्रोफेशनल्स के लिए। हो सकता है इस साल एम टू वाले जो macbook air है वो थोड़े अफोर्डेबल रेंज में है, लेकिन फिर भी Apple है, ये थोड़ी महंगे रहने वाली है, आम लोगों की पहुंच से थोड़ा सा दूर रहेगी। अब इसी इक्वेशन में यहाँ पे आती है Intel और AMD। देखो Apple देखो Intel का साथ छोड़ के इसलिए गई थी क्योंकि Intel वाले इनोवेशन काफी ज्यादा स्लो कर दिया था उन्होंने, और उस तेजी से इनोवेट नहीं कर रहे थे जिस तेजी से यहाँ पे Apple करना चाहती थी, और इसीलिए Apple ने Intel का साथ छोड़ के खुद के सिलिकॉन यहाँ पे डेवलप कर लिए। अब देखा जाए तो Intel वालों को यहाँ से एक अलग झटका लगा। इसके साथ ही AMD अपनी राइजन सीरीज सब बहुत तेजी से अपनी ताकत दिखा रही थी, वहां से उसे झटका लगा। और ये सब झटके से असर ये हुआ कि अब Intel के processor में पहले से ज्यादा बेटर इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें Intel के twelve generation alder lake processor की, वो हालांकि भले ही टेन एन एम पे बेस्ड है, लेकिन इंटरनल आर्किटेक्चर बाकी सारी चीज़ों में बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट किया। जिसकी बात करें performance तो पिछले साल से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुई है। यहाँ तक की बात करें कुछ बेंचमार्किंग टेस्ट वगैरह में तो 40% की इंक्रीमेंट आए इलेवन जनरेशन से ट्वेल्व जनरेशन के ऊपर जाने तक। और इसके पीछे का एक रीज़न ये कि इस बार ये जैसे मोबाइल फ़ोन के कोर्स होते हैं ना, मोबाइल फ़ोन processor के, ठीक ठीक वैसे एक performance core रखा है, एक एफिशिएंसी core रखा है, और जब ज़्यादा ताकत की ज़रूरत पड़ेगी तो performance एफिशिएंसी core दोनों अच्छे तरीके से काम करेंगे। इसका एक बेनिफिट पता है क्या होगा यहाँ पे कि एफिशिएंसी core नॉर्मल टास्क में यूज़ होंगे तो बैटरी लाइफ ज़्यादा मिलेगी, और जब performance की ज़रूरत है तो यहाँ पे performance core यूज़ होंगे। ये कुछ स्पेशल स्मार्ट डिसीजन लेते हुए इन्होंने अपने आर्किटेक्चर को पहले से ज़्यादा बेटर किया और performance में इतना बड़ा बूस्ट लेके आए हैं जिससे intel वाले अपनी जो पोजीशन होती है वो दोबारा से रखना चाहते हैं। और यहाँ तक कि उनका ये भी कहना है कि उनके जो processor है वो ऐसी performance निकाल सकते हैं एच सीरीज वाले processor खासतौर पे, जैसे यहाँ पे Apple के m1 pro और m1 max जो चिप आती है ना उनको यहाँ पे मैच कर जाए। हालांकि एनर्जी एफिशिएंट होंगे कि नहीं होंगे ये एक देखने वाली बात है, लेकिन intel ने खुद ऐसा क्लेम किया कि रॉ performance उनसे ज्यादा बेटर है यहाँ पे। यानी कि intel ने भी पिछले काफी लंबे समय से इतना बड़ा इंप्रूवमेंट नहीं किया था, बहुत सालों से लोग फोर्टीन एन एम के ऊपर चिपके हुए थे, टेन एन एम के ऊपर आ गया। आने वाले समय में और ज़्यादा इंप्रूवमेंट करेंगे और बेटर टेक्नोलॉजीज आपको देखने को मिलेंगी। और ऐसी AMD, AMD को भी पता है चीज़ें बहुत तेज़ी से बदल रही है, इसलिए AMD six N M की technology पे उन्होंने अपने processor निकाले हैं। लेकिन AMD का देखा जाए तो एन एम या processor से ज़्यादा उन्होंने इस पर ज़्यादा ध्यान दिया है। अपने processor के अंदर जो ग्राफिक्स होता है वो AMD की R D N A two जो technology रहती है वो यहाँ पे इंप्लीमेंट करी है। तो और इसका एक बेनिफिट ये है, कंसोल लेवल या प्रॉपर ग्राफिक कार्ड लेवल की जो पावर रहती है वो एक लैपटॉप के processor में इंटीग्रेट की जा सकती है। कहने का मतलब कि गेमिंग पॉसिबल हो पाएगी बिना किसी ग्राफिक कार्ड के। यहाँ पे मैं बात करूँ थिन एंड लाइट लैपटॉप की, जिसे देख के ऐसा लगे कि कोई गेमिंग लैपटॉप नहीं है, लेकिन उसकी ग्राफिक्स की कंपैटिबिलिटी ऐसी होगी कि उस पर आप हाई एंड गेमिंग का यहाँ पे मजा ले लें। मतलब R D N A technology को यहाँ पे जब इंटीग्रेट किया गया रे ट्रेसिंग वाली चीज़ों को, अब एक देखा जाए तो एक थिन एंड लाइट लैपटॉप भी काफ़ी अच्छी गेमिंग कर पाएगा अगर हम बेंचमार्क्स वगैरह के बारे में बात माने तो। यानी कि जो नया जीपीयू का डिजाइन इंटीग्रेट करके लाया गया है ना, इससे डेफिनेटली जो लोगों को एक थिन एंड लाइट लैपटॉप चाहिए लेकिन उसके अंदर performance चाहिए ग्राफिक्स की भी काफ़ी अच्छा, उन लोगों के लिए AMD Ryzen 6000 series के processor बहुत ही ज़्यादा कमाल के हो जाते हैं। और ऐसा नहीं यहाँ पे AMD Intel ने किया, Nvidia की तरफ से भी जो नए ग्राफिक्स आ रहे हैं RTX series में थर्टी एट्टी टी है, थर्टी सेवेंटी, हालांकि थोड़े प्रीमियम लैपटॉप्स के लिए आएंगे पहले, लेकिन बात की जाए तो उन्होंने भी अपनी technology को काफ़ी ज़्यादा डेवलप किया है और यहाँ पे लैपटॉप के लिए भी इस टाइप के जीपीयूज बनाए जिनकी performance काफ़ी मामलों में इनके डेस्कटॉप काउंटर पार्ट से भी मैच कर रहा है। यानी कि डेस्कटॉप लेवल वाली जो performance होती है वो लैपटॉप में इंक्रीज की जा सकती है। ये एक चीज़ है। इसके साथ ही Qualcomm के बारे में बात किया तो एट सी एक्स वाली चीज़ें तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं और उसके अंदर भी मूव चल रहा है कि किस तरीके से ए आर एम डिज़ाइन का यूज़ करके वो लोग भी लैपटॉप निकाले, लेकिन Qualcomm मेरे को थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा पीछे लग रहा है। तो ओवरऑल यहाँ पे कहने का मेरा मतलब ये कि अगर आप कोई भी लैपटॉप लेना चाहते थे 2022 में वेट कर लो कुछ समय तक, कुछ महीनों के बाद काफ़ी अच्छे नए processors आने वाले, नए ग्राफिक्स आने वाले, काफ़ी अच्छे processors आने वाले intel और AMD दोनों की तरफ से। और ख़ास बात ये रहती है कि जो लोग Apple का m1 pro, m1 max नहीं ले सकते, कुछ कुछ वैसी technology अब आपको सस्ते में शायद AMD और Intel वाले लैपटॉप में देखने को मिल जाए। AMD अपने ग्राफिक्स के लिए जाना जाएगा, Intel अपनी पावर के लिए और साथ ही साथ जो बैटरी लाइफ होती है उसके लिए जाना जाएगा। इलेवन जनरेशन में इंप्रूवमेंट काफ़ी किया था, ट्वेल्व जनरेशन में देखना वो क्या और इंप्रूवमेंट करते हैं। इसके लैपटॉप वगैरह टेस्ट करने के लिए तैयार है, लेकिन ट्वेल्व जनरेशन alder lake काफ़ी ज़्यादा प्रॉमिसिंग लग रही है और इसी तरीके से अगर रिवोल्यूशन चलता रहना काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। मतलब कुछ साल पहले तक बिल्कुल ही स्टेबिलिटी आ गई थी, processor में इतने ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं हो रहे थे और मोर और लेस चीज़ें सिमिलर थी। इवन AMD के साथ भी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा सिमिलर हो गई थी, लेकिन कुछ समय से खास तौर पे अभी एक काफ़ी बड़ा एक इंप्रूवमेंट आया। अब देखते हैं यहाँ से कहानी कहाँ आगे बढ़ती है। और आप लोगों से मेरा जाते जाते एक सवाल है, आप लोगों की यहाँ पे चॉइस क्या रहेगी? क्या वो Apple के M1 चिप्स होंगी या फिर Intel का ट्वेल्व जनरेशन alder lake होगा या फिर AMD के सिक्स थाउजेंड सीरीज यहाँ पे होगी? आप लोगों का जो ओपिनियन है बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.